हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे simply and multiply connected domain की। सो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है। जब आप Complex Analysis पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि domain क्या होता है, क्योंकि domain में ही हम हमारे फंक्शन को डिफाइन करते हैं। जब भी Complex Analysis पढ़ते हैं तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं domain से। Domain का मतलब क्या होता है? A connected set is called domain if it is open. अगर आपका एक connected set है जो कि open भी है तो वो एक domain है। Connected set मतलब कि कोई भी एक <clears throat> जैसे कि ये एक सेट है, ठीक है, this is called connected. अगर इसमें कोई भी दो पॉइंट आप लें, उनको फाइनाइट नंबर ऑफ लाइंस के थ्रू ज्वाइन कर सकें, ठीक है, finite number of straight lines के थ्रू, तब इस ये कहलाता है connected set. जैसे कि ये एक connected set है, अगर मैं इस टाइप से कोई दो ये बना दूं, ठीक है, जिसमें ये इनर वाला जो पोर्शन है that is the set, तो ये क्या कनेक्टेड है? यस इट इज़ कनेक्टेड, क्योंकि आप कोई भी दो पॉइंट्स लेंगे यहाँ पर तो उसको finite number of straight line से ऐड ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है आपको बीच से ही ज्वाइन करना है, तो वो आउटसाइड हो जाएगा domain से जो हमारा सेट है उससे, इसलिए हम इसको इस तरह से ज्वाइन करेंगे। लेकिन अगर आप ऐसा कोई सेट लेंगे, सपोज ये ये एक है, ये एक है, ठीक है, इसको डिफाइन करना बहुत ईजी है। ओनली आपको क्या लिखना है, z belongs to C such that mod of z is, इसको मान लेते हैं लेस देन टू, ठीक है, यूनियन ये भी आपका ले लेते हैं, ये अगर थ्री रेडियस का है तो mod z less than three. तो इस तरह से ये क्या एक सेट डिफाइन कर रहा है, ये आपका connected set है? नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप कोई भी दो पॉइंट ले रहे हैं तो उसको finite number of straight line से ज्वाइन नहीं कर सकते, जो कि स्ट्रेट लाइन इनसाइड होनी चाहिए सेट के, ये तो आउटसाइड ही जाएगी सेट के, ये लाइन इस पोर्शन में, ठीक है, इसलिए this is not a connected set. ये कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड है। सो ये connected set अगर open है, open का मतलब क्या होता है कि it contain all its interior point, interior points हैं सारे उसके अंदर, तो वो connected open set is called domain, ठीक है। अब हम बात करते हैं Simply Connected Domain की। तो domain Simply Connected होगा अगर उसके अंदर कोई भी आप simple Closed curve लें, ठीक है, और उसको Shrunk करें किसी पॉइंट पे, तो वो पॉइंट भी क्या होना चाहिए, उस domain के अंदर होना चाहिए, तभी domain Simply Connected कहलाएगा। जैसे कि मैं ये एग्जांपल बता रही हूँ। फर्स्ट एग्जांपल क्या है, z belongs to C, C मतलब कॉम्प्लेक्स प्लेन, और z, mod z minus i less than three. इससे आपको क्या पता चल रहा है, इसको कैसे आप ड्रॉ करेंगे, तो यहाँ पर आप देखिए z minus आई लिखा है एक लेस देन थ्री, इसका क्या मतलब है, इस तरह से होता है, ठीक है, <clears throat> या फिर इस तरह से भी लिखते हैं इसको, ठीक है, ये भी सर्कल रिप्रेजेंट करता है, ये भी सर्कल, ये ये बता रहा है आपको कि रेडियस कितना है, आर है इसका, ठीक है, रेडियस इसका आर है और सेंटर कितना है यहाँ पर, सेंटर जेड नॉट है, ठीक है। सो यहाँ पर आप देखिए रेडियस कितना है, थ्री, और सेंटर कितना है, माइनस आई। माइनस आई का क्या मतलब है, माइनस आई का मतलब है इसको आप कॉम्प्लेक्स नंबर मानेंगे तो ये ज़ीरो माइनस आई है, रियल पार्ट यहाँ पे ज़ीरो है और कॉम्प्लेक्स पार्ट कितना है, वन, ठीक है, माइनस वन। तो ये ज़ीरो कॉमा माइनस वन को रिप्रेजेंट कर रहा है। आगे बात समझ में, तो यहाँ पर एक सेकेंड, ये माइनस आई है तो ये आपको प्लस आई लेना है क्योंकि ये ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट माइनस आई रहता है, यहाँ पर माइनस साइन रहता है। तो ये आपको रिप्रेजेंट कर रहा है कितना, ज़ीरो कॉमा वन। तो ज़ीरो कॉमा वन आपका रेडियस है और सॉरी सेंटर है और रेडियस कितना है, थ्री, थ्री है। और ये लेस देन का मतलब क्या है कि आपको सिर्फ इनसाइड अंदर के सर्कल के पॉइंट्स इसमें कंसीडर करने हैं एस वन सेट में, एस वन domain में, ठीक है ना। बाउंड्री है इसमें, बाउंड्री भी इसमें कंसीडर नहीं की गई है क्योंकि ये लेस देन लिखा है, लेस देन इक्वल टू होता तो बाउंड्री भी रहती, इसलिए मैंने ये डॉट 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 बनाया है क्योंकि ये बाउंड्री भी इस सेट में, इस domain में नहीं है, ओनली इंटीरियर पॉइंट्स हैं, ठीक है। सो इसको मैंने ड्रॉ कर दिया, ये देखिए रेडियस लिया है ज़ीरो कॉमा वन, आपको मैंने भी बताया ज़ीरो कॉमा वन कैसे आया रेडियस, सेंटर, और रेडियस कितना है थ्री, तो मैंने थ्री रेडियस ऊपर लिया, थ्री नीचे साइड में, और ये एक सर्कल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। सो ये सर्कल जो है वो कैसा है, Simply Connected है, Simply Connected Domain है। सबसे पहले तो domain तो है ही, मैंने आपको अभी बताया था इस टाइप का एग्जाम्पल कि ये domain रहता है क्योंकि इसमें आप कोई भी दो पॉइंट्स लेंगे तो उसको finite number of straight line से ज्वाइन कर सकते हैं और वो स्ट्रेट लाइन भी इनसाइड domain होगी, इसलिए ये domain है, ठीक है। ये domain तो है। अब ये Simply Connected Domain क्यों है, क्योंकि इसके अंदर आप कोई भी simple Closed curve ले लीजिए, ये simple Closed curve है। simple Closed curve का मतलब क्या होता है कि जो पॉइंट से आप स्टार्ट कर रहे हैं कर्व बनाना वहीं पे एंड हो रहे हैं तो वो क्लोज्ड हो गया। और सिंपल का मतलब क्या है कि वो रिपीट नहीं करना चाहिए, ओवरलैप नहीं होना चाहिए। कर्व यहाँ से स्टार्ट हुआ है तो यहीं पर आके एंड हो रहा है, ठीक है। So this is a simple closed curve. अब इसको आप Shrunk करेंगे तो Shrunk करेंगे तो ये हो सकता है इस पॉइंट पे Shrunk हो जाए, ठीक है। और ये पॉइंट क्या है, इनसाइड, इस इनसाइड domain है, एस वन के अंदर है, इसलिए ये एस वन कैसा है, Simply Connected Domain है, ठीक है। सिंपल से डेफिनेशन है, domain Simply Connected होता है अगर उसमें कोई भी simple Closed curve हो, वो Shrunk हो जाए किसी पॉइंट पे और वो पॉइंट भी डी के अंदर हो, domain के अंदर हो। तो हमारा domain एस वन था, उसमें हमने कोई भी simple Closed curve लेंगे तो वो उसके अंदर ही आएगा, Shrunk होगा तो वो पॉइंट उसके अंदर होगा, इसलिए ये क्या है, Simply Connected Domain है, ठीक है। हम पॉइंट बाउंड्री पे नहीं ले सकते हैं क्योंकि एस वन क्या है, open है, मतलब यहाँ पर आप देखिए लेस देन है, मतलब पॉइंट सिर्फ इंटीरियर ऑफ दिस सर्कल है कंसीडर किए गए हैं, इसलिए हम सिर्फ सर्कल जो हमने simple Closed curve लिया है उसमें भी आपके इंटीरियर पॉइंट्स आने चाहिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेकेंड एग्जाम्पल की, जहाँ पर z belongs to C complex plane, ये हमारा कॉम्प्लेक्स प्लेन है, एक्स वाई करके लिया हमने, और यहाँ पर देखिए क्या दिया है, mod z less than three greater than two. इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर सेंटर तो हमारा ओरिजिन है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी कोऑर्डिनेट नहीं है, इसका मतलब z माइनस ज़ीरो लिख सकते हैं, इसका मतलब सेंटर ज़ीरो है। और रेडियस क्या क्या लिया है, तो एक बार टू लिया है, तो टू लेंगे तो ये सर्कल बन जाएगा और थ्री लेंगे तो ये। लेकिन ये जो हमारा एस टू Domain है उसमें कौन से पॉइंट कंसीडर करना है, जो सर्कल थ्री से छोटे हैं, मतलब ये इनसाइड वाले और टू से बड़े वाले, मतलब ये वाला, ये जो पोर्शन है ये हमारा एस टू को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। So this is the S two. अब ये कैसा है, Simply Connected है कि Multiply Connected है? ये Domain तो है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं Domain की। Domain है क्योंकि मैंने अभी बताया था ये और ये दोनों Domain है, लेकिन ये Domain नहीं है, तो ये Domain है। अब ये simply है कि मल्टीप्लाई है, ये हमें चेक करना है। तो simply का क्या मतलब है कि आप इसमें कोई भी simple Closed curve ले लीजिए, मान लेते हैं ये है मेरा simple Closed curve सी, तो इसको Shrunk करेंगे तो ये कहाँ जाएगा, जिसको Shrunk करेंगे आप तो ये यहीं कहीं Shrunk होगा, कहीं पॉइंट पे, इधर ही कहीं Shrunk होगा, इधर पर हो सकता है, इधर पे, इधर पे भी हो सकता है अगर आप मिड में ले रहे हैं तो। ये Shrunk हो रहा है आउटसाइड एस टू, Domain के बाहर है ये जो पॉइंट Shrunk हो रहा है जहाँ पर वो, इसलिए ये क्या है, Multiply Connected Domain है। अगर आप यहाँ कोई simple Closed curve लेंगे ये तो Shrunk हो जाएगा पॉइंट पे जो कि इनसाइड है एस टू के, लेकिन अगर आपने ऐसा कोई simple Closed curve लिया तो ये Shrunk हमेशा यहाँ कहीं होगा जो कि आउटसाइड Domain कहलाएगा, इसलिए ये कैसा है, Multiply Connected Domain है। तो जो Simply Connected Domain नहीं है वो कहलाता है Multiply Connected Domain. पहले तो Domain होना चाहिए, ठीक है, फिर simply और मल्टीप्लाई की बात कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब हम ये वाला simple Closed curve ले रहे हैं तो ये Shrunk हो रहा है आउटसाइड द Domain, इसलिए ये Shrunk होके जिस पॉइंट पे जा रहा है वो आउटसाइड Domain है, इसलिए ये कैसा है, ये आपका Multiply Connected Domain है। इसी तरह से और भी एग्जाम्पल्स आप फॉर्म कर सकते हैं। मान लेते हैं इस टाइप से ये ले लीजिए, ठीक है, ये भी क्या है, Multiply Connected Domain है, ठीक है। सो जो Simply Connected Domain नहीं है वो Multiply Connected Domain है, जो लेकिन Domain होना चाहिए, ठीक है। Domain जो है वही होता है मल्टीप्लाई या Simply Connected Domain. सो पहले आपको Domain की डेफिनेशन लगानी है, Domain चेक करना है, उसके बाद चेक करना है कि वो simply है कि Multiply Connected Domain है। Okay, thank you so much.